हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल A Pair Of Knowledge में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे बहुपद, जो कि कक्षा 10 में चैप्टर नंबर 2 है, अध्याय 2 है, बहुपद कक्षा 10 विषय गणित है, अध्याय दूसरा है, पाठ दूसरा है, जिसमें हम स्टडी कर रहे हैं प्रश्नावली 2.2 अर्थात प्रश्नावली 2.2। इसमें हम दोस्तों सॉल्व कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 2, प्रश्न नंबर 2। प्रश्न नंबर 2 क्या है, इसके पहले वाले वीडियो में हमने पहले वाले सवाल को सॉल्व किया था, क्योंकि क्वेश्चन नंबर 2 में 6 सवाल दिए गए हैं दोस्तों, जो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है। इसमें से नंबर 1 सवाल हम हल कर चुके हैं। इस वीडियो का जो है लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में रहेगा, या आप आई बटन में भी देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे नंबर 2 जो है क्वेश्चन, उसे हम एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं, रिमाइंडर कर लेते हैं, पढ़ लेते हैं। तो देख लेते हैं यहाँ पे, निम्न द्विघात बहुपदों के शून्यक ज्ञात कीजिए। मतलब कि यहाँ पे जो बहुपद दिए गए हैं इनके जो है शून्यक ज्ञात करने हैं और शून्यकों तथा गुणांकों के बीच संबंध की सत्यता की जांच कीजिए। मतलब दोस्तों ये जो बहुपद दिए गए हैं इनका हमें पहले शून्यक निकालेंगे, उसके बाद वो उनकी सत्यता की जांच करेंगे, अर्थात बहुपदों के जो योग होते हैं वो किस तरह से निकालेंगे और उनके जो गुणांक होते हैं उनको किस तरह से ज्ञात करेंगे। तो इस वीडियो में हम स्टडी करेंगे, ठीक है। अब तक हमने दोस्तों पहले वाले सवाल को हल कर लिया है, ये हमारा क्वेश्चन नंबर पहला हल कर लिया है। अब हम दूसरे के बारे में देखते हैं, इसे भी सॉल्व करेंगे। नंबर 2 है हमारा ये four S square minus four S plus one, ठीक है, इसको हम सॉल्व करेंगे। तो चलिए यहाँ से देखते हैं सॉल्व, यहाँ पे देखते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा दूसरा है, इसे लिख लेते हैं four S square minus four S plus one, ठीक। ये हमारा क्या रहा, ये हमारा बहुपद है, जिसे हम किससे प्रदर्शित करते हैं, आपको बताया था दोस्तों पहले वाले वीडियो में, जिसे हम पी एक्स से बहुपद को क्या करते हैं, प्रदर्शित करते हैं, ठीक, आप ध्यान में रखिएगा। तो यहाँ पे देखते हैं दोस्तों four S square minus four S plus one. अब यहाँ पे दोस्तों ऐसी दो संख्याएं लेंगे जो जोड़ने या घटाने पर माइनस चार आनी चाहिए और गुणा करने पर एक आना चाहिए, ठीक है। तो ऐसी संख्या अगर हम लोग दोस्तों ले लेते हैं, पहले माइनस दो ले लेते हैं, उसके बाद माइनस दो ले लेते हैं, ठीक। तो इसे अगर हम जोड़ते हैं दोस्तों, ठीक है, अगर हम इसे जोड़ते हैं तो क्या हो जाएगा हमारा, माइनस चार हो जाएगा, ठीक, क्योंकि माइनस प्लस माइनस, अर्थात माइनस को जब हम माइनस माइनस में जोड़ते हैं तो प्लस माइनस ही होता है, पर संख्याएं जो उसके साथ होती हैं वो क्या होती हैं, जुड़ जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम अगर हम इसे गुणा करते हैं, जैसे माइनस दो इंटू माइनस दो का गुणा करेंगे तो दो दूने चार, प्लस चार हो जाएगा, प्लस लिखा नहीं जाता है, ठीक है। तो यह इस सवाल पे, यह बहुपद पे नहीं, सटीक नहीं बैठेगा। तो इसके लिए हम दोस्तों यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे जो माइनस चार है इसे हम तोड़ देंगे, दो भागों में तोड़ देंगे, किसमें, माइनस दो और माइनस दो में, ठीक। तो चलिए देखते हैं, पहले इसे इरेज कर लेते हैं।
यहाँ पे देखेंगे समीकरण को एज इट इज लिखेंगे, four S square minus two S minus two S plus one. यहाँ पे माइनस फोर एस को हमने दो भागों में तोड़ दिया, minus two S minus two S. अगर हम इसे जोड़ते हैं दोस्तों तो क्या हो जाएगा, माइनस टू एस और उसके बाद माइनस टू एस को जब हम कैलकुलेट करेंगे या जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस माइनस से माइनस ही रहेगा और टू एस से दो, दो एस से दो एस जुड़ जाएगा, चार एस हो जाएगा। ठीक, अब यहाँ पे आप ऐसा मत समझ लीजिएगा दोस्तों, एस और एस को जैसे कि जोड़ते हैं तो यहाँ पर हो जाएगा, हमेशा जोड़ में जोड़ और घटाने में दोस्तों बीजी गुणांक के आगे संख्या जो हमारे बहुपद होते हैं या दोस्तों जो बीजी गुणांक होते हैं उनमें क्या है कि सामने एक होता है जोड़ने या घटाने में, जिससे हम यहाँ पे एक और एक दो एस होगा। अगर हम इसी का गुणा करेंगे, जैसे कि एक एस हो गया उसके बाद गुणे एक और एस हो गया, तो इसे हम न कि यहाँ पे यहाँ दोस्तों घातें जुड़ती हैं, क्या होती हैं, घातें जुड़ती हैं, तो यहाँ क्या हो जाएगा, एक एस और एक एस का गुणा करेंगे तो एस ही रहेगा, घातें एक और एक कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। इस तरह से ये छोटी मोटी कन्फ्यूजन है, आप लोग तो इसे सॉर्ट आउट कर ही सकते हैं। मेरा बताने का उद्देश्य यह है कि इसमें दोस्तों जो हमने तोड़ा है संख्या को उसमें कोई कन्फ्यूजन न रहे। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं इस क्वेश्चन पे। तो यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे हमारा टू एस हम लोग क्या करेंगे, टू एस कॉमन ले लेंगे, मतलब फोर एस स्क्वायर में से टू एस कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ कितना बचेगा, टू एस, टू एस माइनस, अब यहाँ पे टू एस तो हमने यहाँ पे कॉमन ले लिया, तो यहाँ कितना बचेगा, एक बच जाएगा। ठीक, उसी तरह से यहाँ पे माइनस है तो माइनस, उसके बाद यहाँ पे क्या एक कॉमन ले लेंगे। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, कोष्टक के अंदर क्या बचेगा, टू एस, उसके बाद माइनस का अंदर दोस्तों अगर गुणा हो जाएगा तो यहाँ पे प्लस है तो चिन्ह बदल जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा इस तरह से। अब यहाँ पे दो जो एक जैसी संख्याएं हैं जो हमने कॉमन लिया है, टू एस माइनस वन और यहाँ पे टू एस माइनस वन, तो इन पूरे बहुपद में से दोनों को हम कॉमन ले लेंगे। ठीक है, तो क्या लेंगे, टू एस माइनस वन को कॉमन ले लिए और दूसरे वाले कोष्टक में हम इसे, ठीक है, यहाँ कितना है टू एस, यहाँ पे माइनस वन है, माइनस वन। ठीक, अब यहाँ पे देखेंगे दोस्तों शून्य ज्ञात करने के लिए हमने पढ़ा है कि बहुपद के बहुपद में जब बराबर जीरो करते हैं, बहुपद के बराबर जीरो करते हैं, तब हम क्या करते हैं, बहुपद का शून्यक ज्ञात होता है हमें। तो इन दोनों के बराबर शून्य कर दिए हमने। पहले एक को हम देखेंगे, ठीक है, Two s minus one is equal zero. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू एस बराबर इस माइनस को बराबर के इस तरफ ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, चिन्ह जो है बदल जाएगा, तो क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। ठीक, अब यहाँ पे देखेंगे टू एस मतलब एस और दोनों के बीच क्या है, गुणा का निशान है जो कि लिखा नहीं जाता है। तो अगर हम इस टू को बीजी गुणांक को अंकीय गुणांक के, के साथ जोड़ेंगे तो यहाँ पे गुणा है जो बराबर के इस तरफ जाएगा तो क्या हो जाएगा, भाग में हो जाएगा। तो यहाँ पे s बराबर क्या हो जाएगा हमारा वन बाई ये क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो ये हमारा क्या है, एक शून्य ज्ञात हुआ। अब यहाँ पे इसी तरह से दूसरे वाले का देख लेंगे हम, ठीक है, इसे भी लिख लेंगे two s minus one is equal zero. ठीक, अब इसे भी सेम टू सेम एक ही संख्या है तो सेम टू सेम एक ही आंसर आएगा। ठीक है, तो यहाँ पे भी देख लेंगे टू एस बराबर यहाँ पे माइनस वन है, बराबर के इस तरफ आया तो प्लस हो गया, और यहाँ पे एस बराबर हो जाएगा वन अपान यहाँ पे गुणा में है, बराबर के इस तरफ आएगा तो भाग में चला जाएगा, तो क्या हो गया, टू हो गया। ये क्या हुआ हमारा दूसरा शून्यक हो गया। तो यहाँ पे हम जानते हैं दोस्तों, अभी तो हमने जो बहुपद दिया गया है उसका शून्यक निकाला हमने, शून्यक कितना आया, एस बराबर वन बाई टू, और दूसरा शून्य क्या है, एस बराबर वन बाई टू। ठीक है, अब हम इस शून्यक के सत्यता की जांच करेंगे किस तरह से। अब यहाँ पे लिखेंगे बहुपद के शून्यक की सत्यता की जांच किस तरह से करेंगे, अब यहाँ पे हम ये चीज देखेंगे। तो हम जानते हैं दोस्तों, यहाँ पे अलग कर देते हैं, शून्यक का योग बराबर क्या होता है दोस्तों हमारा, x का गुणांक बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक, और यहाँ पे माइनस होता है। ठीक, शून्यक के शून्यक का योग बराबर या शून्यक का योग या जोड़ बराबर क्या होता है, बराबर माइनस एक्स का गुणांक बटा एक्स स्क्वायर का गुणांक होता है। तो यहाँ पे शून्यक का योग हमारा क्या निकला, शून्यक कितना है एक, पहला वाला क्या है एक बटे दो है, तो यहाँ पे देखेंगे पहला वाला शून्यक हमारा एक बटे दो है। उसके बाद योग, योग का मतलब होता है जोड़ा, जोड़ना होता है प्लस, ठीक, उसके बाद दूसरा वाला शून्य क्या है हमारा, वन बाई टू, ये भी है, तो इसे भी लिखेंगे वन बाई टू। अब इसे सॉल्व कर लेंगे, देखेंगे यहाँ पे बराबर, यहाँ पे देखेंगे दोस्तों अंश और हर दोनों ही बराबर है, ठीक है। अगर अंश और हर दोनों बराबर होता है तो हर जो है दोस्तों हम एक लिख लेते हैं और अंश को क्या कर लेते हैं, जोड़ लेते हैं। यहाँ पे है वन वन प्लस वन बराबर बराबर कितना हो गया हमारा दो बटे दो, अर्थात दो से दो कट गया तो बराबर कितना हमारा आया, एक आया। ये हमारा क्या हुआ, यही हमारा आंसर हुआ, ठीक। अब ये तो हमारा शून्य के सत्यता की जांच की हमने, तो अभी हमने शून्य के योग की जांच की, अभी गुणांक बाकी है तो वो भी हम इसी तरह से ही ज्ञात कर लेंगे, ठीक। तो यहाँ पे देखेंगे शून्य के शून्यक का गुणनफल बराबर होता है अचर पद बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक, ठीक। अब यहाँ पे शून्य का गुणांक, जिस तरह से हमने शून्य के योग में दोस्तों पहले वाले शून्य को दूसरे में जोड़ा, योग का मतलब जोड़ा, उसी तरह से सेम टू सेम उसी तरह से शून्य के गुणांक में हम एक शून्य को दूसरे शून्य के साथ गुणा करेंगे, अर्थात मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे गुणनफल का मतलब गुणा, तो यहाँ पे देखेंगे पहला वाला शून्य हमारा क्या है, यहाँ पे हमने निकाला है एक बटे दो और दूसरा वाला शून्य भी है एक बटे दो, तो दोनों का हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, अर्थात गुणा करेंगे। तो यहाँ पे देखेंगे बराबर one by two into one by two, तो दोनों का जब गुणा कर देंगे दोस्तों तो क्या हो जाएगा हमारा, एक एक का एक बटे दो दूने चार, ठीक। तो हमारा क्या आ गया, हमारा ये आंसर आ गया वन बाई फोर। ये हमारा क्या हुआ, ये हमारा आंसर हुआ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दो का दूसरा वाला सवाल जो हमने हल किया दोस्तों, अब इसमें वह कोई अगर इस टॉपिक से रिलेटेड आपको कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट करिएगा कि इसमें ये चीज़ हमारा डाउट है, आप इसे सॉर्ट आउट सॉर्ट आउट करिए, तो हम कोशिश करेंगे सॉर्ट आउट करने के लिए। एक बार फिर से हम फटाफट एक बार क्वेश्चन को दोहरा लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम देखेंगे कि क्वेश्चन नंबर दो है, द्विघात बहुपदों के शून्यक को ज्ञात कीजिए और शून्यकों के गुणांक तथा उनके सत्यता की जांच कीजिए। तो इस तरह से हमने क्वेश्चन नंबर दो four S square minus four S plus one को लिया यहाँ पे, ठीक है, जो बहुपद है हमारा। तो four S square minus four S plus one को हमने दो भागों में बांटा, माइनस फोर को हमने दो भागों में बांट दिया, minus two S minus two S, ठीक है, as it is four S square minus two S minus two S plus ये हमारा वन इज इक्वल जीरो कर दिया हमने, ठीक।
शून्य निकालने के लिए। तो यहाँ पे हमने टू एस को कॉमन ले लिया, फोर एस स्क्वायर में से टू एस को कॉमन लिया, तो यहाँ पे कोष्टक में बचा टू एस, उसके बाद माइनस माइनस है, यहाँ पे टू एस है, ये पूरा बाहर निकल गया, ये पूरा का पूरा संख्या बाहर निकल गया, तो यहाँ कितना बचा, एक बचा, ठीक। और उसी तरह से माइनस है, अब यहाँ पे टू एस है, इसमें से हमने एक को कॉमन ले लिया, इसमें से पूरे में से एक को कॉमन लिया, तो यहाँ पे क्या बचा, टू एस, और उसके बाद प्लस है यहाँ पे, यहाँ पे हमने दोस्तों माइनस कॉमन लिया, अगर माइनस का माइनस में गुणा करेंगे तो हो जाएगा प्लस, इसके लिए यहाँ पे कोष्टक के अंदर का चिन्ह जो है चेंज हो गया, बदल गया, प्लस है तो माइनस हो गया, ठीक है। उसके बाद वन वन हो गया, इज इक्वल जीरो हो गया पूरे के। अब यहाँ पे दोनों टू एस माइनस वन और टू एस माइनस वन को पूरे में से हमने कॉमन ले लिया है। यहाँ पे टू एस माइनस वन को यहाँ पे लिखा, two S minus minus one, और दूसरे कोष्टक में हमने टू एस और ये माइनस वन को यहाँ पे लिखा, पूरे के बराबर जीरो कर दिया। क्यों जीरो किया हमने दोस्तों, बहुपद के शून्य को ज्ञात करने के लिए, ठीक। यहाँ पे देखा टू एस माइनस वन, सबसे पहले एक को लिया हमने, two S minus one is equal zero, उसके बाद यहाँ पे क्या है, माइनस वन है, जो बराबर के इस तरफ गया तो क्या हो गया, प्लस वन हो गया। उसके बाद टू एस जो है एज इट इज है, ऐसे ही है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे टू और एस के बीच में मल्टीप्लाई मतलब गुणा का निशान है, जब हम एस को यहाँ पे रखेंगे बराबर को इस तरफ ले जाएंगे तो जो गुणे में है वो क्या हो जाएगा, भाग में हो जाएगा, ठीक है। तो एस बराबर क्या हो गया, एक था एक, उसके बटे दो गुणे में था, इसके अगर आया गया भाग में हो गया, ठीक ठीक है। यहाँ पे पहला शून्यक निकला है हमारा, और उसी तरह से सेम दूसरे वाले का है हमारा, ये हमारा दूसरा वाला है, दूसरे वाले को सेम ऐसे ही हल किया हमने, two S minus one is equal to zero, same as it is, और उसके बाद माइनस वन को बराबर के इस तरफ लेकर आए तो माइनस माइनस वन जो है वह चिन्ह बदल गया, प्लस एक हो गया। और उसके बाद टू एस को हमने एस बराबर किया तो ये दो गुणा में था, बराबर के इस तरफ गया तो भाग में हो गया, इसलिए इसका भी मान एक बटे दो ही आया सेम, ठीक। अब यहाँ पे हमने दोनों शून्यकों को ज्ञात कर लिया। अब हमें इसके बाद हमने क्या किया, शून्यकों के बहुपद के शून्यकों की सत्यता की जांच करने के लिए सबसे पहले हमने क्या किया, शून्यकों का योग निकाला। उसके बाद शून्यकों का योग बराबर होता है माइनस एक्स का गुणांक बटा एक्स स्क्वायर का गुणांक, ठीक है, जिसे हम minus B by C B by A से भी प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखा हमने शून्यकों के योग में हमने देखा पहले वाले शून्य को दूसरे वाले शून्य के साथ जोड़ दिया है, क्योंकि योग का मतलब जोड़ा होता है, जोड़ना होता है। तो पहला वाला शून्य क्या है हमारा एक बटा दो, जिसे हमने यहाँ पे लिखा, और उसके बाद दूसरा वाला शून्य भी है एक बटा दो, तो उसे हमने यहाँ पे लिखा, दोनों को जोड़ दिया आपस में। यहाँ पे हम देखेंगे दोनों के हर और अंश बराबर हैं, ठीक है। अगर किसी भी संख्या के हर और हर बराबर होते हैं तो हर को लिख लिया जाता है सेम इट इज, और अंश को आपस में जोड़ दिया जाता है। सेम फार्मूला यहाँ पे हमने लगाया, एक और एक को जोड़ दिया, हर को एक ऐसे ही लिख दिया, एक और एक दो हो गया दोस्तों, दो बटे दो हुआ, दो को दो से कटा दिया, एक हमारा आंसर आ गया, ठीक।
और उसी तरह से सेम शून्यकों का गुणांक या गुणनफल हमने निकाला। तो शून्यकों का गुणनफल बराबर होता है अचर पद बटा एक्स स्क्वायर का गुणांक होता है। तो इस तरह से पहला वाला हमारा जो शून्यक है उसे हमने एक बटे दो लिया और दूसरा वाला शून्यक है वो भी एक बटे दो ही है। दोनों का हमने क्या किया दिया, गुणनफल कर दिया, अर्थात गुणा कर दिया आपस में। तो यहाँ क्या हुआ, एक बटे दो इंटू एक बटे दो बराबर एक बटे चार आ गया, ठीक है। तो ये हमारा पूरा आंसर हो गया। यहाँ पे हमने क्वेश्चन नंबर दो का सवाल नंबर दो सॉल्व किया। सवाल करने के बाद उसके दोस्तों सत्यता की जांच की, उनके बहुपद को शून्य को ज्ञात किया, ठीक है। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी। अगर मेरे वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक शेयर और कमेंट कर दीजिए। मिलते हैं बहुपद के नेक्स्ट सवाल में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच.